नमस्कार और आपते ख्रेम परपल फद्रबाद पहुंचे जेजेपी परदेशा धर्द सरदान निशान सिल्थ वह इप पराली जलाने के महमले को लेकर के बड़ा बया दिया सरकार से की जाएगी बाच्चे काच छोटे और बड़े दोनों परगार के किसानों को महाईया कराई जाएंगे पराली निप्टान के लिए क्रिशी अंद्र किसानों पर जो मामली डर्ज किये जा रहे हैं उन मामलों के बारे में भी सरकार से बाच्चीत होनी कोई किसानों को रहत प्रदान करने के लिए काम कहरेगी जेजेपी गटबंदिन को लेकर के बोले निसान सिंग कहा पूरे पांच साल तक चलेगी जेजेपी और बीजेपी की गटबंदन साका फलपल फट्यवाद से राजेश भाम्भू की विशे सिपो फट्यवाद में आज जेजेपी के परदेश अध्यक सरदार निसान सिंग पहुंचे और भूना रोल पर स्थित रेश्ट हाउस में उन्होंने एक प्रेसवार तकी विडिया से बाचित करते हुए निसान सिंग ने कहा कि उनकी पार्टी ने दस माईने से दस विधायक बनाए हैं आगे भी उनकी ये मोहिम जारी रहेगी और जनता को ज़्यादा से ज़्यादा अपने साथ जोड़ेंगे प्राली मामले को लेकर के किसानों पर जो दर्श के जा रहे हैं मामले उनको लेकर के पुछ देख सवाल में निसान सिंग ने कहा कि सरकार को चाहिए कि वह किसानों को प्राली निप्टान है तू यंत्र मुहिया करवाए किसान चाहें छोटा हो या बड़ा हो उन्हें यंत्र मुहिया करवाए जाएं उनको लेकर के दूशन चोटाला द्वारा सरकार से बाचीत की जाएगी निशान सिंग ने कहा कि प्रदूशन भी एक बहुत बड़ा मुता है इसको लेकर के सबी को जागरूख होना चाहिए निशान सिंग ने कहा कि वह सरकार के सामने यह बात हमेशा रखेंगे और किसानों के हग के लिए समाधान खरवाएंगे वही गट बंदन पर पूछे के एक सवाल के जवाब में निशान सिंग ने कहा कि उनका गट बंदन पूरे पांच साल चलेगा अब देखें पलपल की एक खास रिपोर्ट नेशनल ग्रीन टर्बूनल की वो कही न कहीं सरकारें फॉलो नहीं कर पाई और एंजीटी ने बहुत सारी सरकारों को फाइन भी किये हैं उनको सकत चठियां में लिखी हैं और मैं भी इसी रेस्ट आउस में आदनी मुक्य मंत्री जी मुनौरलाल जी को मिले थे वारे साथी प सिपार्शी को फॉलो के उसकी सिपार्शी ये हैं कि जो समाल फार्मर हैं उसको एक्विप्मेंट जो होते हैं जो इसको पराली को काट करके बहार में काल सकें वो महिया घरवाओ ये सिपार्शी हैं और मैं बहुत खेती के बारे में खेती के काईदे जो हम उसके बारे में तो मुख्यमंत्री जी उस वक्त तो चलो बात टड़ गी थी, वो जादा कारगर नहीं थापत हो पाई, और अभी तक कोई भी सरकार किसान को वो जो जरूरत थी हो महिया नहीं करवा पाई, कि मशीन महिया करवाए, जो काट करकी है, उसको वेस्ट जो है, उसको बाद रिका ल लगे, स्माल फार्मर के लिए कलोज हैक दिखी हुई उनुगे, और बड़ा जो किसान है, उसको भी मशीने महिया करवाए, लेकन शोटा किसान स्माल फार्मर उसको ज़्यादा तवज्यो दी गई कि उसके पास इसने सादन नहीं हो, दुशन जी अब सरकार में हिश्चेद लागू करें, और उसके लिए वो मुस्तेदी से काम करेंगे, आपने देखा है कि वो सेंटरल लेवल पे बहुत सारी परस्नल्टीज को महामि मरास्टपती महुदे से लेकर के सब को मिले हैं, अग्रे मिले हैं, और मिनिस्टर्ज को मिले हैं, और परदेश के लिए सादन ज नस्या क्या है कि अभी सादन नहीं है, हम सब्त खिलाब हैं इस बात के की पुलिशन बढ़ाया जाए, कि कोई आग लगाए, मैं उसमें एक मिसाल हूँ कि मेरे खेत में चैहें मेरा परिवार खेती करता है, कई वर्षों से हमने को की दिने लगाई, हम आग लगाने के खिला किसान को अगर थोड़ा बहुत काइन की बात है, देखो, विदेशों में जाओगे तो कानून की पालना तभी होती है, तो सकती होती है, गिमार उनका भी हमारी तरह है, सकती नहीं होगी तो कानून की पालना नहीं होती है, लेकन किसी पे करेमिल पर्चे दर्ज हो जाएं कि इस दर्ज हो जाएं, उसके हम पक्षमें नहीं हैं, कहां भी हैं और और जाकर के कहेंगे, भी हमारी वजाएगन भी इस बात को उठाएंगे, थोड़ी नर्मी बरती जाएं, और किसान को पहले एजूकेट किया जाएं, और NGT की सिफार्शों के तहट उनको सादन महिया करव अगर फिर नहीं गट्ती मानता तो उसके खलाब सकती ही जाएं, तो ये एकदम कोई चीज होनी जो है ना वो शायद अच्छी नहीं है, लेकिन फॉलिशन हर बंदे को परवावित करता है, उस किसान को भी करता है, उसके बच्चों को भी करता है, आप लोग जो किसान नहीं है, आपको भी उतने करता है, किसी तरह जो मेवारी तो होगे ही ना, किसान की कि वो इसमें इंडेस्ट्री वारा बंदा है, और लोग हैं, किसी भी तरीके का प्लिशन हो, तो बुरी बात है, उसको रोकना है, हम सब का प्रियास होना चाहिए, प्रेस का उसमें सबसे बड़ प्रिये से, ओवराल उनकी जो सूजबूज है, उसके जरीए किसान को रलीफ दिलवाने का काम है, पार्टी हमारी दस महिने में दस विदाएक, इस परफॉर्मेंस को भी हम बहुत बढ़िया बानते हैं, क्योंकि हमारे सामने कॉंगर्स जिसको कहते हैं, एक सो बीस वर्ष पार्टी है, उसके सामने जो परफॉर्म किया है, वो भी अपने आप में बेमिसाल है, तो पांच साल अब सरकार में हैं, तो इसका मतलव यमाना जाए भी, पांच साल पांचास मिदाएक, हमारी आशा तो यही रहेगा, कि हमें उसी स्पीड से, जनता का सायोग समर्तन और मिले, और हमारे नेता की दुश्यांत की जो शवी है, वो भी उस लाइक है, कि लोगों ने उसका मसंद किया है, और जितने भी लोग जीते हैं, बहुत अच्छे मारजन से, जिनमें दुवेंदर बभली जी आपके सामने बैठे हैं, टॉपर रहे हमारे, इनका जो लीड थी जो लोगों ने दी है, तो बाकी भी दुश्यांत जी खुद 47,000 प्लस ओर से जीते हैं, बाकी भी हमारे लोग जितने भी जीते हैं, बहुत अच्छे मारजन से जीते हैं, इसी तरह ऐसे जो बाकी बाते हमने कहीं हैं, चै वो ओल्डेज पेंशन का विकलांग और विद्वा पेंशन की बात हो, और चै हमारे बच्चों के ये पेपर जो दूर जा करके हुए और पिछले दिन उनको दिखते हैं, उन सी जो की बात हो, चै हमारे जितना भी हमने विजन रखा था, हमारे गोशना पत्र था, चै उनकी बात हो, इन सभी चीजों को जो जो हमने वाइदे क पूरी तरह से लोगों का वाइदा किया है जो लोगों के साथ उसको नहीं बाने का कांगर्स आपके गटमंदन थेरा रही है। अपनी बातों अपनी नीतियों के खिलाफ भी कह रही है। प्रोग्राम के लिए अभी कमेटी बैठेगी, कमेटी गठित होगी, वो सारी चीजों पे जो अना विचार करके सरकार को रिपोर्ड देगी, लेकन हमने शुरुआ तो दिखा दिना आपको, जो एक दिन का, जो केवनेट की फैसले थे, मानिय मुख्य मंतरी और हुप मुख्य मंतरी के, वो आप देखो बच्चे के लिए जो हमने बात कही थी, कि अपने जिले से बाहर में जाना पड़े जा, तो ऐसे जो टेस्ट हैं, वो उसके लिए कर दिया ने, कि पचास किलोमेटर से दूर ने जाना पड़े, उसकी तो सराहना करनी पड़ेगी साथियों को, कि एक शुरुआत, एक नजरिया जो दुशन जी का है, वो लोगों के सामने आया है,